नमस्कार, मैं Kareena चौहान tecnia न्यूज में आप सभी का स्वागत करती हूं और आज की 10 बड़ी खबरें कुछ इस प्रकार हैं। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद रामलला के दर्शन के लिए श्री राम मंदिर के बाहर श्रद्धालुओं की भीड़ निरंतर बढ़ती जा रही है। ऐसे में व्यवस्था को सुचारू रूप देने के लिए मंगलवार को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने श्री राम मंदिर का जायजा लिया। सीएम योगी ने मंदिर में अफसरों के साथ बैठक की। राम भक्तों को मंदिर दर्शन के लिए धैर्य बनाए रखने की सलाह दी गई है। 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी प्रदेशवासियों को सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए स्थापना दिवस की शुभकामनाएं दी हैं। पोस्ट में राष्ट्रपति ने उत्तर प्रदेश को सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक प्रगति में अग्रणी भूमिका निभाने वाला प्रदेश बताया है। वहीं प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश को आध्यात्मिकता, ज्ञान और शिक्षा की पवित्र भूमि कहकर संबोधित किया है। साथ ही विकसित भारत की संकल्पना में अग्रणी भूमिका निभाने का भरोसा जताया है। भारत सरकार ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने का ऐलान किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट पर इसकी जानकारी दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पोस्ट में कर्पूरी ठाकुर की जयंती पर उनके सामाजिक और राजनीतिक जीवन को याद किया और उन्हें नमन किया। पीएम मोदी ने जननायक कर्पूरी ठाकुर को सामाजिक और राजनीतिक दोनों ही क्षेत्रों में प्रेरणा स्रोत बताया है। मंगलवार को दिल्ली के लाल किले में सुभाष चंद्र बोस की जयंती के मौके पर पराक्रम दिवस का आयोजन किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी इस कार्यक्रम में शामिल हुए। इस दौरान पीएम मोदी ने भारत पर्व का शुभारंभ किया और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की तत्कालीन इंडियन नेशनल आर्मी के लेफ्टिनेंट आर माधवन को सम्मानित किया। साथ ही नेताजी के आदर्शों और उनके सपनों को साकार करने की सरकार की प्रतिबद्धता को भी दोहराया। 75वीं गणतंत्र दिवस परेड की सभी तैयारियां लगभग पूरी हो गई हैं। इस बार परेड विकसित भारत, नारी शक्ति और आत्मनिर्भरता पर केंद्रित होगी। कृषि मंत्रालय ने परेड देखने के लिए 1500 से अधिक किसानों को आमंत्रित किया है। इनमें 24 राज्यों और 2 केंद्र शासित प्रदेशों के लगभग 250 प्राथमिक कृषि ऋण समितियों के अध्यक्ष दंपतियों को भी शामिल किया गया है। 1 फरवरी को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन मौजूदा सरकार का अंतरिम बजट पेश करेंगी। उम्मीद है कि इस बजट में राष्ट्रीय पेंशन योजना में संशोधन किया जा सकता है। साथ ही वेतन पाने वाले कर्मचारियों को होम लोन की रीपेमेंट के लिए अलग कटौती और सेक्शन 80C और 80D की छूट में बढ़ोतरी भी हो सकती है। उत्तर भारत में मामूली राहत के बाद ठंड फिर से बढ़ गई है। बुधवार से सुबह और शाम के समय कोहरा बढ़ने लगा है। मौसम विभाग ने कहा है कि गणतंत्र दिवस के अगले दिन तक गलन से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। पहाड़ी इलाकों में 25 जनवरी के बाद बारिश और बर्फबारी होने की भी संभावना व्यक्त की गई है।
गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी ने bba और बीकॉम के छात्रों को प्लेसमेंट देने के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया है। नोटिफिकेशन के अनुसार शैक्षणिक सत्र के अंतिम वर्ष 2023 में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों को एडवांस फिनजर्व कंपनी में नौकरी करने का मौका दिया जा रहा है। आईपी यूनिवर्सिटी की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए गए नोटिफिकेशन में ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक दिया गया है। हांगकांग में हो रही इस साल की एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में भारत के मान सिंह ने स्वर्ण पदक हासिल कर इतिहास रचा है। 34 वर्षीय भारतीय मैराथन धावक मान सिंह ने चीन के धावक हुआंग योन झेंग को 65 सेकंड के अंतर से हराया है। मान सिंह ने 2 घंटे 14 मिनट और 19 सेकंड का व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ रिकॉर्ड कायम किया। बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत इन दिनों अपने आने वाली फिल्म इमरजेंसी के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। कंगना ने इंस्टाग्राम पर फिल्म का नया पोस्टर साझा कर फिल्म की नई रिलीज डेट का ऐलान किया है। अब फिल्म को 14 जून 2024 को सिनेमाघरों में रिलीज किया जाएगा, जबकि इससे पहले फिल्म को नवंबर 2023 में रिलीज किया जाना था। फिल्म में कंगना रनौत भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की भूमिका निभाती नजर आएंगी। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए TECNIA न्यूज और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।